मैं पवन कुमार श्री हनुमान जी को प्रणाम करता हूँ, जो दुष्ट रूपी वन को भस्म करने के लिए अग्नि रूप है, जो अज्ञानी रूपी असुर का विनाश करने के लिए साक्षात ज्ञान की घन मूर्ति हैं और जिनके हृदय रूपी भवन में धनुष बाण धारण किए हुए श्री राम जी निवास करते हैं। अतुल बल के धाम, सोने के पर्वत सुमेरु के समान कांति युक्त शरीर वाले, दैत्य रूप वन को ध्वंस करने के लिए अग्नि रूप वाले ज्ञानियों में अग्रगण्य संपूर्ण गुणों के निधान वानरों के स्वामी श्री रघुनाथ जी के प्रिय भक्त पवन पुत्र श्री हनुमान जी को मैं प्रणाम करता हूँ, जिन्होंने महासमुद्र को गाय के खुर के समान बना दिया तथा बड़े बड़े राक्षसों को मच्छर की तरह मसल डाला। उन रामायण रूपी महामाला के रत्न पवन पुत्र श्री हनुमान जी को मैं वंदना करता हूँ। श्री जानकी के शोक का नाश करने वाले, अक्षय कुमार का संहार करने वाले, लंका के लिए अत्यंत भयंकर तथा वीर अंजना नंदन श्री हनुमान जी की मैं वंदना करता हूँ। लीला पूर्वक समुद्र लांघ कर जनक आत्मजा सीता जी की शोका अग्नि को लेकर उसी अग्नि से लंका को जला देने वाले अंजना पुत्र वीर हनुमान जी को मैं हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। मैं मन के समान शीघ्रगामी और वायु के समान वेग वाले, इंद्रियों को जीतने वाले, बुद्धिमानों में श्रेष्ठ वायुपुत्र वानर समूह के प्रमुख श्री रामदूत हनुमान जी की मैं शरण ग्रहण करता हूँ, जिनका मुख गुलाब के फूल की तरह एकदम लाल है, जिनके शरीर की आभा सोने के पर्वत के समान है, जो सभी कामनाओं की पूर्ति करने वाले हैं, परिजात तरु के नीचे निवास करते हैं, मैं उन पवन कुमार हनुमान जी का ध्यान करता हूँ।
जहाँ जहाँ भगवान श्री रामचंद्र के नाम का कीर्तन और कथा होती है, वहाँ वहाँ आँखों में आंसू भरे हुए और नमस्कार की मुद्रा में हाथ जोड़कर मस्तक से लगाए हुए प्रेम भाव से उपस्थित रहने वाले राक्षसों का संहार करने वाले पवन पुत्र हनुमान जी को मैं नमस्कार करता हूँ। हनुमान स्तुति संपूर्णम।